नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु यादव है और आज हम अटेली के RR_Hospital में हैं और डॉक्टर रमेश कुमार जो कि एक आयुर्वेदाचार्य हैं, उनसे बात करेंगे कैंसर के ऊपर। कैंसर की समस्या आज घर-घर तक पहुंचती जा रही है और बहुत ही डरावनी चीज है। जैसे ही किसी को पता चलता है कि उसके परिवार में किसी को कैंसर हो गया है या उसको कैंसर हो गया है, उसके लिए जीवन जीना एक मुश्किल चीज हो जाती है। चलिए बातचीत शुरू करते हैं कि असल में कैंसर क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या संभव है या नहीं है। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
नमस्ते सर।
सर, जो कैंसर है ये कैसी बीमारी है, क्या इसको ट्रीट किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, और क्या इसका इलाज संभव है?
कैंसर का इलाज आयुर्वेद में संभव है।
जी।
कैंसर एक बहुत ही जटिल समस्या है जो आज वायरल की तरह फैल रहा है और एलोपैथ में इसका पूर्ण तरीके से इलाज संभव नहीं है, सिर्फ आयुर्वेद में ही है।
जी। जी।
आयुर्वेद के जो नुस्खे हैं ये बनाए हमने, लेकिन ये गॉड गिफ्ट है।
जी।
हम पंचगव्य थेरेपी से इसका ट्रीटमेंट करते हैं।
जो अगर किसी को कैंसर का अंदेशा है तो उसको ये कैसे पता चले क्या मुझे कैंसर है नहीं है, क्या सिम्टम्स आने पर उसे कैंसर की जांच करवानी चाहिए, तो वो सबसे पहले पता कैसे करे इस चीज का?
अनेकों प्रकार का कैंसर होता है, जैसे ब्रेन ट्यूमर हो गया किसी को, तो ब्रेन ट्यूमर के दौर में सिर में भयंकर दर्द होगा, उल्टियाँ होंगी, अलग-अलग सिम्टम हैं अलग-अलग उसके कैंसर के।
जी। जी।
और पेशेंट जो है ना इसमें इतना दर्द महसूस करेगा कि वो फालिज भी पड़ सकता है उसको और कोमा में भी जा सकता है कैंसर पेशेंट।
जी। जी। तो आप कैंसर का किस प्रकार से, ए, इलाज करते हैं? कैंसर का किस किस प्रकार से इलाज होता है आयुर्वेद में और किस प्रकार से आप इलाज करते हैं?
देखो, हम पंचगव्य थेरेपी से ट्रीटमेंट करते हैं।
जी।
पंचगव्य थेरेपी क्या है इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिटेल से बता दूं। पंचगव्य का मतलब है गौ माता के पांचों प्रोडक्ट।
जी, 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 जी। जी।
गौमूत्र में हमें एक ऐसा केमिकल पाया जाता है जिसे करक्यूमिन कहते हैं। करक्यूमिन कैंसर को हराने में सक्षम है, जो हमें गौमूत्र से या गौ माता के जो पांचों प्रोडक्ट हैं उनके जरिए हमें प्राप्त होता है।
जी।
बहुत सारी औषधियों में भी करक्यूमिन पाया जाता है, लेकिन गौमूत्र में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और ये कैंसर को हराने में सक्षम है।
जी। जी।
तो हमारी सारी दवाइयाँ गौमूत्र से तैयार होती हैं, पंचगव्य से तैयार होती हैं और मैं स्वयं इनको तैयार करता हूँ, बाहर से कोई चीज़ परचेज नहीं करते हम।
जी। जी, यानी कि जो भी दवाइयां हैं वो आप खुद ही बनाते हैं, बाहर से कहीं से लेकर नहीं आते, कोई मैन्युफैक्चरिंग कहीं से आप नहीं करवाते?
जी, कहीं से नहीं, मैं खुद ही सारे काम मैं खुद करता हूँ, अपने से दवाइयाँ बनाता हूँ।
जी।
पांच प्रकार के अर्क होते हैं जो हम तैयार करते हैं। एक प्रकार का अर्क बनाने के लिए कम से कम बारह से तेरह घंटे का समय मिनिमम चाहिए होता है।
जी।
उसका बनाने का भी मैं प्रक्रिया बता देता हूँ। अब कुछ पेशेंट मेरे पास आते हैं, वो ये बताते हैं कि मैं छः महीने से गौमूत्र का इस्तेमाल कर रहा हूँ।
जी।
मेरा ऐसे पेशेंट को सुझाव है कि सीधे तौर पे गौमूत्र का कभी भी सेवन ना करें।
जी।
उसमें इतने बैक्टीरिया होते हैं कि इतनी जटिल समस्या से हम जूझ रहे हैं और उसमें बैक्टीरिया है वो हमारी बॉडी के जो अच्छे सेल्स हैं उनको भी खा जाएंगे, ख़त्म कर देंगे।
जी।
सीधे तौर पे गौमूत्र का सेवन कभी भी ना करें। ये ठीक है कि गौमूत्र में करक्यूमिन पाया जाता है जो इसको हराता है कैंसर को।
जी, एक ये बड़ी भ्रांति है कि गौमूत्र का इस्तेमाल करें, लोग सीधा गौमूत्र यूज करते हैं और कई लोग यूट्यूब पे, फेसबुक पे हम देखते हैं मजाक भी उड़ाते हैं इस चीज़ का। तो यानी कि आप ये बताना चाह रहे हैं कि गौमूत्र को कन्वर्ट करके एक प्रोसेस के द्वारा और फिर उसका इस्तेमाल किया जाता है, ना कि उसको सीधा गौमूत्र के उससे लेकर इस्तेमाल किया जाता है।
जी।
जी जी।
इसका प्रोसेस भी मैं आपको बता देता हूँ कि हम एक बार में पंद्रह लीटर गौमूत्र लेते हैं और जो भी अर्क हमें तैयार करना होता है उसमें औषधियाँ किसी में चार प्रकार की, किसी में आठ प्रकार की, किसी में बारह प्रकार की औषधियाँ सबको कूट के बांध के एक पोटली में पंद्रह लीटर गौमूत्र, एक बड़ा लोहे का बर्तन होता है उसमें हम उसको छोड़ देते हैं।
जी।
उसके बाद में साइफन के जरिए उसको सील कर दिया जाता है बर्तन को।
जी।
नीचे भट्टी चलती है ऊपर पाइप लगा होता है वो पाइप वाटर टैंक में जाता है।
जी। जी। जी।
नीचे जब आग जलती है तो उसमें भाप बनती है, वहाँ ठंडी होती है पानी से और वो एक एक बूंद करके
जी। जी।
वो हमें शुद्ध अर्क टपके के द्वारा वो शुद्ध अर्क हमें मिलता है। तो सबसे पहले तीन लीटर मिनिमम अमोनिया, अमोनिया जो एक खतरनाक जहर होता है वो निकालना पड़ता है।
जी। जी।
और तीन लीटर पीछे क्षार भी रखना पड़ता है।
जी।
पंद्रह लीटर में से छः लीटर तो ये हो गया, तीन लीटर कम से कम जब दस बारह घंटे भट्टी चलती है तो तीन लीटर जल भी जाता है।
जी।
तो बामुश्किल पाँच, साढ़े पाँच या छः लीटर शुद्ध अर्क तैयार होता है।
जी।
उसका हम सेवन कर सकते हैं।
जी।
अगर किसी को घरेलू उपचार करना है कुछ समय के लिए तो वो गौमूत्र लें, ताज़ा लें सुबह सुबह का, और देसी गाय का लें।
जी। जी। जी।
कांच के या मिट्टी के बर्तन में कलेक्ट करें, सूर्य निकलने से पहले लें। प्रेग्नेंट गाय है तो पैंतालीस दिन तक उसका ना लें। गाय बीमारी बीमार नहीं होनी चाहिए, देसी गाय होनी चाहिए। अगर ब्याने वाली है तो पैंतालीस दिन पहले का ले सकते हैं, पैंतालीस दिन तक नहीं लेना है। ब्याह गई है तब भी पैंतालीस दिन तक उसका किसी काम का नहीं है।
जी।
ठीक है ना सर। गाय देसी जरूर हो, दो साल से कम बच्चा ना हो, बीमार ना हो। वो गौमूत्र हम लेके और उसको हम इतना गर्म करें, इतना गर्म करें कि उसका सारा अमोनिया ख़त्म कर दिया जाए, निकाल दिया जाए।
जी।
अब लोग कहेंगे अमोनिया क्या होता है? जो फेना बनता है, जो झाग बनता है ऊपर से, वही अमोनिया होता है, बहुत खतरनाक होता है, उसको हमें निकालना होता है।
जी।
उसको बिल्कुल साफ करके और ठंडा करके कम से कम आठ तह करके कपड़े की या आठ बार उसको सूती कपड़े से छाना जाता है, तब वो पीने के काबिल होता है।
जी। जी।
और वो भी कितना पिया जाए, लोग कहते हैं कि मैं तो एक गिलास पी रहा हूँ रोज़, आधा गिलास पी रहा हूँ, दस पंद्रह या ज़्यादा से ज़्यादा बीस एम एल, चार पाँच ढक्कन, चार पाँच चम्मच समझ लो, बीस एम एल से ज़्यादा पेशेंट को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए एक समय में, बल्कि नॉर्मल वे में तो दस या पंद्रह एम एल, ये तरीका है।
हम्म। जी। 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 तो जी बिल्कुल बिल्कुल। तो अपने पास जो पेशेंट कहाँ कहाँ से आते हैं वर्तमान में और कितना समय आपको ये कार्य करते होगे और कितने पेशेंटों को आप इससे लाभान्वित करवा चुके हैं, ये थोड़ा से हमारे दर्शकों को बताएं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का सवाल होता है क्या कोई पेशेंट, पेशेंट जो है वो कैंसर का ठीक भी हुआ है या नहीं हुआ, तो कितने लोगों को आप अब तक इसके लिए द्वारा ट्रीट कर चुके हैं, कितनी दूर दूर से पेशेंट आपके आते हैं और कितना आपको इस चीज़ का एक्सपीरियंस है?
देखो, दूर दराज से पेशेंट मेरे पास आ रहे हैं, मैं लगातार चार साल से ये काम कर रहा हूँ और जो पेशेंट आ रहे हैं दूर दराज से वो ठीक भी हो रहे हैं।
जी। जी।
अब सारे पेशेंट तो मैं ये दावा नहीं करता कि सारे पेशेंट मैं ठीक कर रहा हूँ, लेकिन मोस्टली मेरे पेशेंट क्योर हो रहे हैं।
जी।
और क्योर हो रहे हैं कि मैं सिर्फ भरोसा करता हूँ अपने आप पे, अपनी दवाओं पे या भगवान पे।
जी। तो
ठीक है, जो दूर दराज से आने वाले पेशेंट हैं उनको एक दो दिन अगर रुकने की व्यवस्था उनकी करनी होती है तो आराम से हमारे पास रुकने की जगह है, रुक सकते हैं।
जी।
एडमिट पेशेंट को हम नहीं करते हैं, कैंसर पेशेंट को, क्योंकि उनकी देखभाल उनके घर में बेहतर हो सकती है।
जी।
तो एडमिट करने का हमारे पास कोई प्रावधान नहीं है।
जी। यानी कि अगर कोई पेशेंट कहीं दूर से आता है तो आपके पास रुकने की व्यवस्था है, क्योंकि उसको लगता है मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा तो रुकूँगा कहाँ, जाऊँगा कहाँ, तो वो आपके यहाँ पर रुक सकता है। लेकिन अगर उसकी स्थिति इतनी ख़राब है कि उसको एडमिट करना है तो फिर उसके लिए यहाँ पर सुविधा नहीं है, क्योंकि वो, वो वाली ट्रीटमेंट की व्यवस्था यहाँ पे नहीं है।
नहीं, एडमिट नहीं करते हम पेशेंट को।
जी।
मैंने आपको बताया कि हम एडमिट नहीं करते, लेकिन दूर दराज से जो पेशेंट आते हैं, बहुत दूर दराज से आते हैं और वो थके हारे होते हैं।
जी। जी।
कुछ तो दिल्ली में आके भटक जाते हैं बेचारे, उनको वहाँ समय लग जाता है, फिर यहाँ रात देर रात आते हैं, तो वो एक दिन, दो दिन, तीन दिन वो रिलैक्स आराम से
जी।
यहाँ रुक सकते हैं। खाने पीने की पूरी व्यवस्था होती है।
जी। जी। तो इ- इस जो दवा है, मैं ये जानना चाहूँगा कि जो लोग आ रहे हैं उनके पास दवाई लेना चाह रहे हैं, वो कितने दिन तक आपकी दवाई लें कि वो उनको आराम हो जाए, और इस दवा को लेने में लगभग उनका कितना खर्चा आएगा? क्योंकि देखिए कैंसर एक महंगी बीमारी मानी जाती है कि बहुत सारा पैसा लोगों को लग जाता है, तो कितना पैसा आपका उनका लग सकता है, कितना खर्चा आएगा और लगभग कितने टाइम के बाद उनको रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं सर?
देखो, अगर टाइम की बात करें तो कम से कम मिनिमम तीन से छः महीने पेशेंट को ये ट्रीटमेंट लेना चाहिए।
जी।
ठीक है जी, तीन से छः महीने में पेशेंट और एक महीने के दौर में ही पेशेंट को आराम मिलना शुरू हो जाता है।
जी।
एलोपैथिक की तरह तो नहीं है कि गोली ली और दर्द बाहर हो गया, लेकिन धीरे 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 पेशेंट क्योर होता चला जाता है।
जी। तो अगर कोई इसमें लगभग खर्चा कितना आ जाता है पेशेंट का सर?
एक महीने की दवा का फिक्स नौ हज़ार रुपये का खर्चा है।
जी। नो जी।
अगर बाहर से आज पेशेंट बाहर, जैसे एक बार पेशेंट यहाँ से दवा ले गया, दोबारा नहीं आने की सिचुएशन है और वो कोरियर के माध्यम से दवा मंगवाना चाहता है तो कोरियर चार्ज अलग होता है।
जी। हम्म। जी। यानी कि अगर वो ऑनलाइन मंगवाना चाहे तो नौ हज़ार रुपये और कोरियर का खर्चा। और अगर कोई पेशेंट एक बार नहीं आना चाहे, ऑनलाइन ही अपनी बातचीत करके अपनी रिपोर्ट्स वगैरह देखकर दवा मंगवाना चाहे तो क्या इसकी सुविधा भी है?
हाँ बिल्कुल, पेशेंट अपने रिपोर्ट भेजता है, रिपोर्ट के आधार पर हम उनको उनको दवाई प्रोवाइड करवा देते हैं।
जी। तो जो के कैंसर के पेशेंट हैं या जिनको डाउट है कि उनको कैंसर हो सकती है, वो आपसे कैसे संपर्क कर सकते हैं, कहां पर आप स्थित हैं, थोड़ा सा अपना ये एड्रेस और डिटेल, और जो कैंसर पेशेंट है उनको आप क्या कहना चाहेंगे थोड़ा सा बताएं, फिर हम इस वीडियो को विराम देंगे सर।
देखो जी, मैं सप्ताह में छः दिन यहाँ अटेली, जिला महेंद्रगढ़, Ateli mandi, जिला महेंद्रगढ़, दिल्ली से मात्र दो सवा दो घंटे का रास्ता है, दिल्ली झुंझुनू रोड पे नारनौल रेवाड़ी के बीच में मेरा हॉस्पिटल स्थित है।
जी। जी।
संडे के दिन मैं नौ बजे से तीन बजे तक दिल्ली नांगलोई में बैठता हूँ एक दिन के लिए पेशेंट की डिमांड पे, क्योंकि कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो दिल्ली में आके भटक जाते हैं, उन्हें काफ़ी समय लग जाता है, तो मैं एक दिन के लिए उनको दवा प्रोवाइड करवाने के लिए दिल्ली जाता हूँ।
जी। जी।
बाकी हर दिन मैं यहाँ बैठता हूँ।
जी।
आपने ये पूछा है कि पेशेंट को आप क्या मैसेज छोड़ना चाहते हैं कैंसर पेशेंट को, तो मैं उनको सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि वो अपनी मर्जी से
जी। जी।
सीधे तौर पे गौमूत्र का इस्तेमाल ना करें, किसी भी डॉक्टर की सलाह से और उनकी देख रेख में अपना ट्रीटमेंट करवाएं।
जी। जी। जी।
यही मैसेज है मेरा।
जी। तो ये थे हमारे साथ RR_Hospital के डॉक्टर रमेश कुमार, जो आयुर्वेदाचार्य हैं, जो कैंसर जैसी बीमारी के लिए आयुर्वेद में खुद के द्वारा निर्मित दवाइयों से लोगों का इलाज करते हैं, काफ़ी समय से इलाज कर रहे हैं और बहुत सारे लोग लाभान्वित हो चुके हैं। इनका जो एड्रेस है वो स्क्रीन पर है, फ़ोन नंबर स्क्रीन पर है, आप बात करके इनसे परामर्श ले सकते हैं। इसके अलावा हमने ज़्यादातर चीज़ों को इसमें कवर करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई सवाल रह गया है तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं और अगले वीडियो में हम इसका जवाब देने का प्रयास करेंगे। जो अगला वीडियो डॉक्टर साहब के साथ हम बनाएंगे उसमें उस सवाल का जवाब लेकर हम आपके पास आने का प्रयास करेंगे। आप सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें। आप सबका धन्यवाद।